ओल्ड राइवलरीज, पुरानी प्रतिद्वंद्विता। राइवलरी का मतलब होता है प्रतिद्वंद्विता। इसका मतलब है कि भाई दो व्यक्ति जो कि आपस में एक दूसरे के कॉम्पिटिटर हैं, उनके बीच राइवलरी है। तो पुराने प्रतिद्वंद्वी। द अंडरलाइंग, अंडरलाइंग का मतलब होता है इनहेरेंट, यानी कि अंतर्निहित होना। डिफरेंसेस आर बिगिनिंग, डिफरेंसेस का मतलब हो गया यहाँ पे मतभेद, अंतर। Are beginning to hurt the Mahayuti, कि महायुति गठबंधन जो है वो हर्ट हो रहा है, उसे नुकसान पहुँच रहा है। The underlying differences are beginning, कि जो अंतर्निहित मतभेद हैं वे शुरू हो रहे हैं, यानी कि जो अंतर्निहित मतभेद हैं वे सामने आ रहे हैं और उनके कारण जो महायुति गठबंधन है उसे नुकसान हो रहा है। इनहेरेंट कॉन्ट्राडिक्शंस, अंतर्निहित कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब होता है विरोधाभास। आप कुछ कहते हो, मैं कुछ कहता हूँ, यानी कि दोनों में एक मेल देखने को नहीं मिलता। Inherent contradictions have a way of showing up at irregular intervals. Irregular intervals कि जो अंतर्निहित विरोधाभास होते हैं उनका अपना तरीका होता है कि वे सामने आते हैं इर्रेगुलर इंटरवल पे, अनियमित अंतराल पे। जो अंतर्निहित मतभेद होते हैं वे शो अप होते हैं, यानी कि सामने आते हैं। In the ruling coalition in Maharashtra, ruling सत्तारूढ़, कोलिशन गठबंधन, कि महाराष्ट्र में जो सत्तारूढ़ गठबंधन है जिसका नाम है Mahayuti, the tensions between the BJP, the Shiv Sena led by Eknath Shinde and the NCP Nationalist Congress Party led by Ajit Pawar are visible. अब देखो ये आर किसके लिए आया है? The tensions are visible to all. अब देखो ये जो टेंशन, ये जो तनावपूर्ण स्थितियाँ हमें देखने को मिल रही हैं, किन किन के बीच? बीजेपी और शिवसेना और एनसीपी के बीच। शिवसेना कौन सी? जिसका प्रतिनिधित्व एकनाथ शिंदे कर रहे हैं, और एनसीपी कौन सी? जिसका प्रतिनिधित्व अजीत पवार कर रहे हैं। तो इन तीनों के बीच जो टेंशन्स हैं वे विजिबल हो रहे हैं।
The setback the coalition faced, setback का मतलब होता है गहरी हार, करारा झटका लगना। The coalition faced in the 2024 general election might have been, देखो माइट हैव बीन, हो सकता है ऐसा रहा हो। देखो may have been, might have been, इनका प्रयोग हम करते हैं पास्ट में कुछ हुआ है उसके संबंध में गैस करने के लिए। इमीडिएट ट्रिगर, इमीडिएट ट्रिगर का मतलब होता है एक, एक तरह से तात्कालिक कारण। फॉर द ओपन डिस्प्ले, प्रदर्शन। ऑफ डिस्कॉर्ड का मतलब है यहाँ पे असहमति होना, है ना, एक तरह से संगति नहीं बैठ रही, सहमति नहीं बैठ रही, या एक तरह का क्लैश देखने को मिल रहा है इन द अलायंस। तो कहने का मतलब है कि जो गहरी हार इस गठबंधन को मिली 2024 के जनरल इलेक्शन में, हो सकता है ये हार कारण रही हो किस चीज़ का, कि तात्कालिक रूप से हमें ये जो ओपन डिस्प्ले देखने को मिल रहा है असहमति का, कॉन्फ्लिक्ट का, संघर्ष की स्थिति जो इस अलायंस में, इस गठबंधन में देखने को मिल रही है, उसका इमीडिएट ट्रिगर क्या हो सकता है? हो सकता है 2024 के जनरल इलेक्शन इसका कारण रहे हों। बट फॉर द बीजेपी, लेकिन बीजेपी के लिए the leading partner in the alliance, कि ये जो महायुति गठबंधन है इसको लीड करने वाला प्रमुख पार्टनर कौन है? BJP. This could not have come at a more inopportune time. तो ये जो टेंशन्स देखने को मिली है ये बीजेपी के लिए इससे ज़्यादा गलत समय पे नहीं आ सकती थी। This could not have come at a more inopportune time, यानी कि बीजेपी के लिए महाराष्ट्र के संदर्भ में अगर हम बात करें तो ये जो टेंशन्स की स्थितियां निर्मित हुई हैं ये बहुत ही गलत टाइम पे बीजेपी के लिए हुई हैं। इससे ज़्यादा गलत टाइम बीजेपी के लिए नहीं हो सकता था महाराष्ट्र के संदर्भ में। क्यों? Assembly elections are to be, देखो is to, are to, am to, इनका प्रयोग हम करते हैं कि कोई, कोई भी एक तय शेड्यूल है उसको बताने के लिए, कोई ऑफिशियल अरेंजमेंट है कि भाई ऐसा होना है उसको बताने के लिए। Are to be announced in the state soon, कि जल्द ही महाराष्ट्र में असेंबली इलेक्शंस जो हैं उनकी अनाउंसमेंट होनी है।
वाइल जबकि the Mahayuti is caught in internal strife. Internal strife का मतलब हुआ आंतरिक झगड़े, जबकि महायुति जो है, कॉट का मतलब है यहाँ पे एक तरह से फंसा फंसे हुए होना, इन इंटरनल स्ट्राइफ की महायुति जो है वह आंतरिक कलह में फंसा हुआ है। The M V A opposition Mahavikas Aghadi की जो विपक्ष का गठबंधन है महाराष्ट्र में उसका नाम है M V A Mahavikas Aghadi. Of the Shiv Sena led by Uddhav Thackeray. तो एम वी ए की जो शिवसेना है जिसका प्रतिनिधित्व उद्धव ठाकरे कर रहे हैं और एम वी ए की जो एन सी पी है उसका प्रतिनिधित्व शरद पवार कर रहे हैं, इसके अलावा कांग्रेस है ना, इन तीनों का गठबंधन है M V A. Has managed to put its house in order. देखो put one's house in order इसका मतलब है व्यवस्था बनाए रखना, कि एम वी ए जो है इसने अपने पार्टनर्स के बीच अरेंजमेंट को, व्यवस्था को, ऑर्डर को बनाए रखा है। अ फ्लैगशिप स्कीम, फ्लैगशिप का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। That the ruling alliance unveiled, unveil का मतलब होता है अनावरण करना। रिसेंटली कि अभी हाल ही में जो सत्तारूढ़ गठबंधन है महाराष्ट्र में उसने क्या किया, एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना जो है उसका अनावरण किया। इन द होप ऑफ, इस उम्मीद में, recovering some lost political ground, कि जो राजनीतिक ज़मीन सत्तारूढ़ गठबंधन ने खोई है महाराष्ट्र में उसको रिकवर करने की उम्मीद में अभी हाल ही में एक योजना जो है लॉन्च की गई। तो ये जो योजना है, ये जो स्कीम है, is itself cause for strife, ये योजना अपने आप में कलह का कारण है अमंग पार्टनर्स की जो सत्तारूढ़ पार्टनर्स हैं उनके बीच ये योजना ही अपने आप में कलह का कारण है। ऐसा इसलिए as each one of them, कि जो सत्तारूढ़ गठबंधन में से प्रत्येक पार्टी है वो पार्टी इस स्कीम को अलग-अलग नामों से पुकारती है। Mister Shinde uses the full name, mister Shinde जो हैं उन्होंने इस स्कीम के लिए पूरा नाम प्रयोग किया है। उन्होंने क्या कहा है इस स्कीम को? मुख्यमंत्री माझी लड़की बहिन योजना। While the BJP calls it the Ladki Bahin Yojana. Ajit Pawar who introduced the scheme during the budget session in June. Ajit Pawar जिन्होंने कि इस स्कीम को बजट सत्र के दौरान असेंबली में इंट्रोड्यूस किया, वो इस स्कीम को क्या कह के रिफर करते हैं, यानी कि वे इस स्कीम के लिए क्या नाम पुकारते हैं, to it as the Majhi Ladki Bahin Yojana. उन्होंने इस स्कीम के लिए नाम दिया है, इस योजना को नाम दिया है माझी लड़की बहिन योजना।
द रिसेंट इंसिडेंट वेयर, एक और घटना हुई है अभी हाल ही में, where a statue of Shivaji Maharaj collapsed. Collapse का मतलब होता है गिर के, गिर जाना या ढह जाना। In the Rajkot fort in Sindhudurg district, कि सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट में राजकोट फोर्ट में शिवाजी महाराज की एक स्टेचू थी, वो ढह गई, वो गिर गई। तो इस घटना ने, ये जो रिसेंट इंसिडेंट था, हैज़ फर्दर एम्बेरेस्ड द कोलिशन, इस घटना ने क्या किया है, इस फर्दर का प्रयोग करते हैं हम और ऐड करने के लिए। आपने कुछ बात कही उसमें आप कुछ और ऐड करना चाहते हो। एम्बेरेस्ड का मतलब होता है एक तरह से बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन क्रिएट कर देना। Has further embarrassed the coalition, है ना, यानी कि असहज स्थिति में डाल देना। तो ये जो शिवाजी महाराज की स्टेचू गिरी है, इस घटना के कारण क्या हुआ है, ये जो गठबंधन है ये और भी ज़्यादा एम्बेरसमेंट की हालत में आ गया है, इसे और ज़्यादा असहजता झेलनी पड़ी है। Prime Minister Narendra Modi had unveiled the statue last year, कि मिस्टर मोदी ने शिवाजी महाराज की स्टेचू को पिछले साल अनावरण किया था इसका। Mister Modi has apologised to the public for the collapse of the statue. Mister Modi जो हैं उन्होंने माफ़ी मांगी है पब्लिक से, किस चीज़ के लिए, स्टैचू के कोलैप्स कर जाने के लिए, स्टैचू के गिर जाने के लिए। But that has not laid the matter to rest. देखो, lay the matter to the rest, इसका मतलब होता है मामले को एक तरह से शांत कर देना। तो कुल मिला के ठीक है, मिस्टर मोदी ने जो है इस स्टैचू के गिरने के लिए सार्वजनिक रूप से माफ़ी मांगी है, लेकिन इससे मामला शांत नहीं हुआ है। द एम वी ए जो विपक्ष है is determined to milk the issue. देखो, मिल्क द इशू का मतलब है कि ये जो घटना हुई है इस घटना का पूरा पूरा फायदा उठाना, इसके लिए एम वी ए जो है वो दृढ़ संकल्पित है। एंड ऑन संडे, और एम वी ए ने संडे को क्या किया, ऑर्गेनाइज्ड अ प्रोटेस्ट, एक विरोध जो है आयोजित किया। Shivaji Maharaj a Maratha king holds immense significance for the Maratha community, कि शिवाजी महाराज जो कि एक मराठा राजा थे, उनका इमेंस का मतलब है बहुत ही ज़्यादा, सिग्निफिकेंस महत्व फॉर द मराठा कम्युनिटी। तो शिवाजी महाराज का मराठा समुदाय के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व है। यहाँ होल्ड का मतलब है कि भाई वे महत्व रखते हैं।
टू विच, और ये जो मराठा, मराठा कम्युनिटी है उसी मराठा कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं कौन? Ajit Pawar and his uncle and patriarch of the states politics Sharad Pawar belong. Belong का मतलब है कि भाई ये भी जो है उसी मराठा कम्युनिटी से हैं। कौन कौन? अजीत पवार और उनके अंकल। पेट्रियार्क का मतलब होता है head, head of the family, head of the organisation. उसके लिए हम बोलते हैं ना कि भाई एक वृद्ध लीडर किसी परिवार का, किसी फैमिली का, किसी सोशल ग्रुप का। तो कुल मिला के ऑफ द स्टेट्स पॉलिटिक्स की राज्य की, महाराष्ट्र राज्य की जो राजनीति है उसके पैट्रियार्क हैं कौन? शरद पवार, और वे भी मराठा कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। Ajit Pawar was the first to offer an unconditional apology for the statue's collapse. Ajit Pawar पहले व्यक्ति थे जिन्होंने बिना किसी शर्त के माफ़ी मांगी। किस चीज़ के लिए? स्टैचूज कोलैप्स है ना, कि स्टैचू के गिर जाने के लिए इन्होंने अपनी अपोलॉजी दी। Both the BJP and the Sena have had a long tussle with the NCP. Tussle का मतलब है यहाँ पे फाइट, कि शिवसेना और बीजेपी इन दोनों की एनसीपी के साथ लंबी फाइट रही है ना, लंबा संघर्ष रहा है। और ख़ास करके जो बीजेपी और शिवसेना है उनका टकराव रहा है एनसीपी से, और ख़ास करके टकराव किससे रहा है? पर्सनली अजीत पवार से। बिफोर बिकमिंग पॉलिटिकल पार्टनर्स, कि अजीत पवार जो कि अब शिवसेना और बीजेपी के पार्टनर हैं, तो पॉलिटिकल पार्टनर बनने से पहले जो एनसीपी है और एनसीपी में भी खासकर जो अजीत पवार है उनसे बीजेपी और एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना का टकराव रहा है। A Sena minister recently said that sitting in close proximity to NCP members, एक शिवसेना के एक मंत्री ने अभी हाल ही में क्या कहा कि देखो प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है क्लोजनेस, समीपता, to NCP members in cabinet meetings, कि कैबिनेट मीटिंग्स में एनसीपी मेंबर्स के करीब बैठे होना मेड हिम फील नॉसियस। इस चीज़ ने, देखो यहाँ मेक जो है ना कॉजेटिव वर्ब के रूप में आई है। कॉजेटिव वर्ब का रूप, रूप का मतलब होता है कि ये कारण है किसी चीज़ के होने का। तो सेना मिनिस्टर ने ये कहा कि एनसीपी मेंबर्स के बगल में बैठे होने ने उन्हें ये महसूस कराया, क्या? मेड हिम फील नॉजियस। इस चीज़ ने उन्हें कैसा महसूस कराया? बहुत ही ज़्यादा अरुचिकर। देखो नॉजियस का मतलब होता है कि बह-, बहुत ही ज़्यादा अरुचिकर फील करना, है ना, बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो कि ऐसा फील करना जैसे आपको उल्टी सी आ रही हो, है ना, ये होता है इसका रियल मीनिंग। लेकिन आपको बहुत ही ज़्यादा अरुचिकर फील हो रहा है, है ना, बहुत ही ज़्यादा बेकार लग रहा है, तो उसके लिए भी नॉसियस हम कह सकते हैं।
तो कहने का मतलब है कि सेना के मंत्री ने ये कहा कि भाई जो एनसीपी मेंबर्स हैं, जब कैबिनेट मीटिंग्स होती है और हम एनसीपी मेंबर्स के करीब बैठते हैं तो बहुत ही ज़्यादा बेकार फील होता है। Many in the BJP blame the Ajit Pawar group for the debacle. Debacle का मतलब होता है ज़बरदस्त हार इन द लोकसभा इलेक्शन, कि बीजेपी के कई लोग अजीत पवार ग्रुप को जिम्मेदार ठहराते हैं कि महाराष्ट्र के संदर्भ में लोकसभा इलेक्शन में जो ज़बरदस्त हार मिली तो उस हार के लिए बीजेपी के कई जो लीडर्स हैं वे अजीत पवार ग्रुप को इस डिबेकल के लिए दोषी ठहराते हैं। Ajit Pawar also appears unsure of his association with the BJP and the Sena, कि अजीत पवार जो हैं वे भी अनिश्चित प्रतीत होते हैं कि उनका जो एसोसिएशन है, उनका जो जुड़ाव है बीजेपी और शिवसेना के साथ, उस एसोसिएशन को लेकर अजीत पवार भी अनश्योर, अनिश्चित नजर आते हैं। He surprised his alliance partners by admitting, इस तथ्य को स्वीकारते हुए, इस बात को स्वीकारते हुए मिस्टर अजीत पवार ने अपने अलायंस पार्टनर को आश्चर्य में डाल दिया। क्या बात उन्होंने स्वीकारी? दैट कि fielding his wife Sunetra against his cousin Supriya Sule in the general election was a mistake. उन्होंने इस चीज़ को स्वीकारा। फील्ड का मतलब है मैदान में उतारना। तो अजीत पवार जो है उन्होंने इस बात को स्वीकारा कि उन्होंने अपनी वाइफ सुनेत्रा को उनकी कजिन सुप्रिया सुले के अगेंस्ट जनरल इलेक्शन में उतारा, ये उनकी गलती थी। तो इस तथ्य को जब उन्होंने स्वीकारा तो इससे उनके जो अलायंस पार्टनर्स थे वे सरप्राइज हुए। He also said, mister Ajit Pawar ने ये बात भी कही that he had asked the BJP not to target Sharad Pawar. Mister Ajit Pawar ने यह भी कहा कि ये जो जनरल इलेक्शन थे, लोकसभा चुनाव थे, इसके पहले अजीत पवार ने बीजेपी से ये कहा था क्या कि वे शरद पवार को निशाना न बनाएं। And felt that Mister Modi's remark calling, और मिस्टर अजीत पवार ने ये महसूस किया कि मिस्टर मोदी ने ये जो रिमार्क किया, ये जो कमेंट किया, कॉलिंग मिस्टर पवार अ भटकती आत्मा और एन एमलेस सोल, भटकती आत्मा, एमलेस का मतलब है बिना किसी उद्देश्य के, सोल आत्मा, तो एमलेस सोल ये ट्रांसलेशन है किसका, भटकती आत्मा का। तो मिस्टर मोदी ने चुनाव प्रचार के दौरान शरद पवार के बारे में क्या कहा कि वे एक तरह से क्या है, भटकती आत्मा है, एमलेस सोल है, ये बात उन्होंने कही। कब? वाइल, जबकि on the campaign trail, campaign trail का मतलब है कि जब वे चुनावी अभियान पे थे mister Modi, in the run up, run up का मतलब होता है के पहले, टू द जनरल इलेक्शन, कि ये जो आम चुनाव हुए, लोकसभा चुनाव हुए, इसके पहले चुनाव अभियान के दौरान मिस्टर मोदी ने मिस्टर पवार के बारे में कमेंट किया, क्या, भटकती आत्मा।
Did not appeal to the people. तो ये जो कमेंट था उसका, उनका मिस्टर मोदी का, इस कमेंट ने एक तरह से लोगों को आकर्षित नहीं किया, लोगों को ये कमेंट जो है अपील नहीं किया। Clearly he has not burnt his bridges with the larger Pawar family. देखो, बर्न द ब्रिज, इसका मतलब होता है सारे संबंध तोड़ देना, with the larger Pawar family. तो मिस्टर अजीत पवार जो हैं, उन्होंने उनकी जो पवार फैमिली है उस पवार फैमिली से पूरी तरीके से संबंध नहीं तोड़े हैं। The underlying rivalries are beginning to hurt the Mahayuti, कि जो निहित अंतर्निहित प्रतिद्वंद्विता है उस प्रतिद्वंद्विता के कारण शुरुआत हो रही है किस चीज़ की, कि जो महायुति गठबंधन है उसको नुकसान पहुंच रहा है। ये था हमारा आज का एडिटोरियल।